तो hello friends, welcome to my YouTube channel mister Y K technical Gyan. और आज मेरे पास अवेलेबल है Samsung Galaxy A72 phone और इस फ़ोन में आ चुका है एक नया software update. अब ये कौन सा software update है? तो ये software update है One ui 6.0 और Android version 14। दोस्तों काफ़ी अच्छा software update है और काफ़ी ज़्यादा नए फीचर्स हैं यहाँ पर प्रोवाइड करे गए हैं। इस वीडियो में मैं मैक्सिमम वही फीचर्स को प्रोवाइड इन्फॉर्मेशन आपको दूंगा जो ज़्यादा यूज़फुल होंगे। कुछ फीचर्स को मैं स्किप कर दूंगा। फिलहाल software update को तो मैं डाउनलोड कर चुका हूँ, बस मुझे इसे इंस्टॉल करना बाकी है। आप देख सकते हो अपडेट रेडी टू इंस्टॉल। आपको software update करने के लिए सिंपली सेटिंग्स में जाना होगा, स्क्रॉल डाउन करना, आपको software update का ऑप्शन मिलेगा, उस पर क्लिक करना है। यहाँ पर आप डाउनलोड एंड इंस्टॉल के ऑप्शन पर क्लिक करना। यहाँ पर आप देख सकते हो One ui 6.0 update ready to install, क्योंकि मैं इसे डाउनलोड कर चुका हूँ, आपको डाउनलोड करने के लिए कहेगा। और अगर हम डाउनलोड करने की बात करें तो कितने एम बी का ये software update है, क्योंकि software update हमेशा एम बी में ही होते हैं। यहाँ पर आप डेफिनेटली इसे आप वाईफाई से ही डाउनलोड करना। उसका रीज़न क्या है? तो ये रीज़न ये है कि ये software update to दो हज़ार forty three, two thousand two hundred forty three यानी ऑलमोस्ट टू जी बी का ये software update है। तो जिसे आप डेफिनेटली वाईफाई पे डाउनलोड करना और सिंगल में ही डाउनलोड करना, आधा आधा करके डाउनलोड बिल्कुल मत करना। यहाँ पर कुछ कंडीशंस भी लिखी गई है जिसके बारे में मैंने अलग से एक वीडियो बनाई है, जिसकी लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में दी है। तो आप पहले वो वीडियो ज़रूर देखना, उसके बाद ही software update डाउनलोड करना, उसके बाद ही उसे इंस्टॉल करना। वीडियो की लिंक डिस्क्रिप्शन में, आप पहले वो वीडियो ज़रूर देखिए। अब यहाँ पर जो One ui update है यानी ओ एस अपडेट है, ऑपरेटिंग सिस्टम अपडेट का, यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा नए फीचर्स प्रोवाइड करे गए हैं, जिसके बारे में व्यू ऑल चेंजेस पर आप क्लिक करोगे तो वहाँ पर डिटेल में लिखा गया है। तो देखते हैं क्या क्या फीचर्स है। अब यहाँ पर सब में आप देख पाओगे One ui 6.0 update and Android version 14। Android version 14 इसमें लास्ट में लिखा गया है क्योंकि One ui 6.0 के बहुत से फीचर्स है। अब यहाँ पर शुरू करते हैं कौन कौन से फीचर्स है। सबसे पहले यहाँ पर क्विक पैनल। अब क्विक पैनल किसे कहते हैं? तो जैसे आप स्क्रॉल डाउन करते हो इंटरनेट और इन सब चीज़ों को ऑन करने के लिए इसे क्विक पैनल कहते हैं, ताकि आप जल्दी से किसी चीज़ को एक्सेस कर सको। यहाँ पर न्यू बटन लेआउट कर दिया गया है, जो छोटे छोटे ऑप्शन रहते हैं उन्हें न्यू बटन्स कहते हैं, उसके लेआउट को यहाँ पर चेंज करा गया है। Instantly access full, full quick panel, आप जल्दी से पूरी क्विक पैनल को एक्सेस कर पाओगे, ऐसा यहाँ पर चेंज करा गया है। क्विक एक्सेस ब्राइटनेस कंट्रोल, आप ब्राइटनेस को भी जल्दी से कंट्रोल कर सकते हो। यहाँ पर आप देख सकते हो मुझे ब्राइटनेस को अगर कंट्रोल करना है तो मुझे दो बार स्क्रॉल डाउन करना पड़ता है, लेकिन अब ऐसा नहीं रहेगा। इंप्रूव एल्बम आर्ट डिस्प्ले, यहाँ पर आपको मीडिया और वीडियो का प्लेबैक का एक ऑप्शन मिल जाएगा अपने क्विक पैनल में ही, जिसे आप लास्ट वीडियो या लास्ट ऑडियो को सुन सकते हो, यहाँ पर लिखा गया है ऐसा। उसके अलावा इन्हांस लेआउट फॉर नोटिफिकेशन, जो नोटिफिकेशन है उनके लेआउट को थोड़ा बहुत इन्हांस कर दिया गया ताकि वो देखने में ज़्यादा बेहतर लगे। More vivid notification icons, notification के थोड़े बहुत आइकन्स को यहाँ पर इम्प्लीफाई किया गया, थोड़े कलर्स ऑप्शन ऐसा यहाँ पर लिखा गया है। उसके अलावा लॉक स्क्रीन, अब लॉक स्क्रीन में ज़्यादा चेंज नहीं किया करा गया, जिसे आप डिस्प्ले ऑफ करके ऑन करते हो तो आपको जो घड़ी देखने मिलती है बस उसे आप फ्रीली मूव कर सकते हो, और यहाँ पर कोई भी चेंज नहीं लिखा गया है। उसके बाद होम स्क्रीन के अंदर भी छोटे मोटे चेंजेस करे गए, जैसे सिंप्लीफाइड आइकन लैब्स का हो जा हो चुका है, और <clears throat> drag and drop with two hands, मतलब दो हाथ से एप्लीकेशन को ड्रैग एंड ड्रॉप कर सकते हो, यहाँ पर ये चीज़ को भी मेंशन करा गया है।
उसके बाद जो चीज़ अच्छी लगी मुझे लगी मल्टीटास्किंग। मल्टीटास्किंग में एक ऑप्शन रहता है कि पॉपअप विंडो ओपन। अब पॉपअप विंडो कैसे कहते हैं, जब आप किसी एप्लीकेशन को छोटी सी कर देते हो और यूज़ करते हो ताकि जो मल्टीटास्किंग में दूसरी एप्लीकेशन को आप यूज़ कर पाओ। यहाँ पर जो पॉपअप विंडो है वो ओपन रहेगी, यहाँ पर ये चीज़ करी गई है। सो मल्टीटास्किंग के बाद यहाँ पर कीबोर्ड के अंदर क्या चेंज करा गया, तो न्यू इमोजी डिज़ाइन, यहाँ पर जो छोटे मोटे इमोजीज है उसके डिज़ाइन यहाँ पर नए आपको दिए गए हैं। उसके बाद कंटेंट शेयरिंग जो मुझे पर्सनली बहुत अच्छा लगता है, पिक्चर प्रीव्यू कहते हैं, जहाँ पर आप कभी फ़ोटो शेयर करते हो तो आपको पहले फ़ोटो दिखाया जाएगा कि आप कौन सा फ़ोटो शेयर कर रहे हो, ताकि कोई मिक्सअप फ़ोटो या कोई गलत चीज़ मतलब डॉक्यूमेंट वॉक्यूमेंट आप किसी को गलती से शेयर ना कर दो, वो आपको बहुत अच्छा ऑप्शन रहता है। वेदर की एप्लीकेशन में थोड़े बहुत चेंजेस ज़रूर करे गए हैं, जैसे कि वेदर के विजिट्स आपको नए मिल जाएंगे, मोर इन्फॉर्मेशन वेदर एप्लीकेशन में आपको मिल जाएगी, मैप व्यू आपको ज़्यादा बेहतर मिल जाएगा, इन्हांस कर दिया गया है वेदर एप्लीकेशन को तो ज़्यादा डिटेल आपको प्रोवाइड करेगा। उसके बाद कैमरा के अंदर भी काफ़ी अच्छे चेंजेस करे गए, जो कि इसे पहले करते बहुत आसान कर दिया गया है। उसमें पहले कैमरा की जो डिज़ाइन है उसे सिंपल कर दिया गया है, जिससे कोई भी इसे आसानी से यूज़ कर सकता है। उसके अलावा कस्टम कैमरा विजेट्स का आपको ऑप्शन मिल जाएगा, कैमरा शॉर्टकट क्रिएट आप कर सकते हो, selective mode, selective front back किसी भी कैमरा के लिए सिंपली क्लिक करोगे और वही क्या मोड में कैमरा ऑन हो जाएगा। More alignment option for watermark, अब वाटरमार्क के लिए भी आपको एक नया ऑप्शन मिल जाएगा, जहाँ पर वाटरमार्क आप चाहो तो सबसे नीचे सबसे ऊपर सेंटर में कहीं पर भी रख सकते हो। उसके अलावा स्कैन डॉक्यूमेंट ईजीली एक ऑप्शन रहता है जिसे आप ऑन कर दोगे तो आपके फ़ोन में कोई भी अगर कैमरा में डॉक्यूमेंट आएगा तो उसे जल्दी से स्कैन कर लेगा। क्विक एक्सेस रेजोल्यूशन सेटिंग है जो फोटो और वीडियो दोनों में रहता है, जहाँ पर आप जल्दी से सिलेक्ट कर सकते हो कि फ़ोटो किस रेजोल्यूशन में आपको सिलेक्ट करना है या फिर वीडियो किस रेजोल्यूशन में आपको यहाँ पर सिलेक्ट करनी है। उसके अलावा कीप पिक्चर लेवल, यहाँ पर भी एक अच्छा ऑप्शन रहता है जिसे आप ऑन कर दोगे तो आपको फोर कैमरा ही सजेशन करेगा किस एंगल से आप फोटो ले जो ज़्यादा बेहतर दिखने में लगेगा। Turn off switch, turn off switch up down to camera, मतलब जो पावर की रहती है उसे आप कैमरा को अप डाउन कर सकते हो। अप्लाई इफेक्ट मोर ईजीली, अब यहाँ पर आप जो फिल्टर्स अप्लाई करते हो आप उसे जल्दी से आसानी से अप्लाई कर सकते हो, यहाँ पर ये ऑप्शन दिया गया है। गैलरी के अंदर क्विक एडिट इन डिटेल का आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा, drag and drop with two hands, और यहाँ स्टोरी लेआउट का आपको यहाँ पर ऑप्शन मिल जाएगा, स्टोरी व्यू का आपको यहाँ पर ऑप्शन मिल जाएगा। छोटे मोटे चेंजेस है लेकिन यूजफुल चेंजेस है। उसके अलावा फोटो एडिटर जो बाय डिफ़ॉल्ट सैमसंग का एडिटर रहता है जो काफ़ी ज़्यादा बेहतर काम करता है, इसे और बेहतर कर दिया गया है। यहाँ पर इसका लेआउट को इन्हांस कर दिया गया है जो कि ज़्यादा दिखने में अच्छा लगता है। एडजस्ट डेकोरेशन आफ्टर सेविंग, आप डेकोरेशन भी आफ्टर सेविंग कर सकते हो। अंडो और रीडो का आपको ऑप्शन मिल जाता है, अगर आपने कोई गलती करी तो आप उसे आसानी से सुधार सकते हो, जो कि मुझे अच्छा लगता है और ये टेक्स्ट में भी काम करता है। उसके अलावा ड्रॉ ऑन कस्टम स्टिकर, मतलब आपको एक ऑप्शन मिल जाता है, एक फीचर मिल जाता है जिससे आप कस्टमाइज स्टिकर को भी ड्रॉ कर सकते हो। और new text background and style, अब नए टेक्स्ट और बैकग्राउंड के आपको स्टाइल दिखने मिलेंगे, यहाँ पर ये चीज़ कही गई है। जो स्टूडियो है, जो वीडियो एडिटर है एप्लीकेशन, उसमें भी काफ़ी अच्छे चेंजेस करे गए हैं, उसको पहले करते ज़्यादा पावरफुल कर दिया गया है। टाइम लेआउट का आपको ऑप्शन मिल जाएगा। सेव एंड एडिट प्रोजेक्ट, मतलब अगर आप वीडियो सेव करोगे तो आपसे पूछेगा भाई साहब वीडियो परमानेंट सेव करनी है, ऐसा प्रोजेक्ट रखना है ताकि आप उसमें फ्यूचर में भी काम कर सको।
तो ज़रूर यूज़ करें। उसके अलावा वीडियो प्लेयर जो बाय डिफ़ॉल्ट रहता है उसका लेआउट को इन्हेंस कर दिया गया है और उसकी playback screen control playback speed को आपको कंट्रोल करने का ऑप्शन दिया गया है। उसके अलावा सैमसंग हेल्थ काफ़ी अच्छी एप्लीकेशन है, यहाँ पर उसका लेआउट को इम्प्रूव कर दिया गया है और कस्टम वाटर कप का साइज़ का आपको ऑप्शन मिलेगा। एप्लीकेशन डेफिनेटली यूज़फुल है, आप ज़रूर यूज़ करें। कैलेंडर के अंदर आपको you schedule at glance, view your reminders in calendars, आपके रिमाइंडर भी आप कैलेंडर में देख सकते हो। Move event with two hands, मतलब दो हाथ से आप इवेंट्स को भी मूव कर सकते हो। रिमाइंडर में काफ़ी अच्छे ऑप्शन दिए गए, जो कोई पर्सन भूल जाता है तो उसे बता दूँ। रिमाइंडर की आप लिस्ट क्रिएट कर सकते हो, न्यू रिमाइंडर कैटेगरी से मिल जाएंगे, मोर ऑप्शन क्रिएटिंग रिमाइंडर और फुल डे का भी आपको रिमाइंडर का ऑप्शन मिल जाएगा, ताकि आप पूरा दिन याद रख सको कि कौन सी चीज़ आपको कब करनी है। इसके अलावा सैमसंग इंटरनेट के अंदर आपको एक अच्छा ऑप्शन मिल जाता है, play video in background, move bookmark and tab with two hands, मतलब छोटे मोटे ऑप्शन है लेकिन यूजफुल है। स्मार्ट सिलेक्ट का आपको ऑप्शन मिल जाता है, किसी फोटो में से आप टेक्स्ट को सिलेक्ट करना चाहते हो, किसी पर्सन को सिलेक्ट करना चाहते हो, जो काफ़ी अच्छी बात है, वो आपको मिल जाएगा। मैग्नीफाइंग व्यू का आपको ऑप्शन मिल जाता है, जो कि आपकी वीडियो की ज़्यादा बेहतर आप वीडियो हो या फ़ोन में आपको ज़्यादा बेहतर हेल्प करेगा। जिन्हें चश्मे होते हैं या फिर नंबर्स होते हैं उनके लिए काफ़ी अच्छा है। बिक्सबी टेक्स्ट एंड कॉल है, यहाँ पर आपको switch on Bixby call during का आपको ऑप्शन मिल जाएगा, जो कि इंडिया में इतना बेहतर काम नहीं करता क्योंकि पर्सनली हमारी इंग्लिश इतनी ज़्यादा बेहतर नहीं होती उस वजह से। मोड्स एंड रूटीन्स के अंदर आपको थोड़े बहुत ऑप्शन ज़्यादा मिल जाएंगे, लेकिन इतने यूज़फुल है मैं पर्सनली यूज़ नहीं करता। स्मार्ट सजेशन का आपको ऑप्शन मिल जाएगा, new look and feel, more and customization का आपको ऑप्शन यहाँ पर मिल जाएंगे, जो कि आपके फ़ोन को कस्टमाइज़ करने में ज़्यादा हेल्प करते हैं। उस वजह से कुछ कुछ लोगों को अपना फ़ोन अलग ही पसंद होता है उस वजह से। फाइंडर का एक अच्छा ऑप्शन अवेलेबल है, जहाँ पर आप कोई भी चीज़, कोई भी कंटेंट अपने फ़ोन में से शूट सर्च कर सकते हो, जहाँ पर समझ लीजिए क्विक एक्सेस आप कर सकते हो किसी एप्लीकेशन के, किसी कंटेंट के बारे में। माई फाइल के अंदर आपको फ्री अप स्टोरेज और intelligent trash with gallery and voice recorder का आपको ऑप्शन मिल जाएगा, इसे पर्सनली यूज़ मत करना। Copy file with two hands का आपको यहाँ पर ऑप्शन मिल जाएगा। सैमसंग पास मुझे पर्सनली बहुत अच्छा लगता है, क्योंकि यहाँ पर मैं अपने सारे आईडी पासवर्ड को सेव रख सकता हूँ और पहले बायोमेट्रिक से काम करता था, अब ये पास की से भी काम करेगा, यानी नंबर से भी काम करेगा। सेटिंग के अंदर आपको स्मार्ट एरोप्लेन मोड का ऑप्शन मिल जाएगा, साइज एक्सेस बैटरी सेटिंग का आपको ऑप्शन मिल जाएगा और ब्लॉक सिक्योरिटी थ्रेट इसे जल्द से जल्द ऑन करें। उसके अलावा एक्सेसरीज को ना ही छेड़ा तो बेहतर है, लेकिन हाँ यहाँ पर छोटे मोटे चेंजेस करे गए जिसे मैं स्किप कर रहा हूँ। डिजिटल डिजिटल वेबर मुझे इतना समझ नहीं आता, लेकिन इनहांस लेआउट है और more content in weekly report, ये वीकली आपको रिपोर्ट देता है कि आपने फ़ोन कितना यूज़ करा, कौन कौन सी एप्लीकेशन आपने ज़्यादा यूज़ करी, तो ये भी डेफिनेटली काफ़ी कमाल का है। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करें, मेरे यूट्यूब चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें।